हाई यह फ्रेंट हम सभी डिसकस करने वाले हैं आज का जो टॉपिक है और कंपैक्शन एक्विप्मेंट और कंपैक्शन एक्विप्मेंट में जिसे पॉइंट अगर मैं देखूं तो आपको दिख रहा होगा कि स्मूध विल्ड रोलर है सीफूट रोलर है नियुमेटिक रो इंक्विप्मेंट को ठीक है और यह वीडियो देखने से पहले अगर नए है तो सब्सक्राइब करें बैल आइकन पर क्लिक करें और ज्यादस ज्यादा अपने प्रेंट को सेयर करें कि ताकि वह इसका बैनेफिट ले सके हैं तो आ जाते हैं स्मूध विल्ड रोलर का मैं सेल्फ प्रोपेल्ड 5-25 टंग्स का होता है ठीक है यह इसका जो आप प्रोपेलर देख रहे हैं वह 5-25 टंग्स का होता है नो डीप कंपेशन ज्यादा डीप कंपेक्ट करने के लिए यह नहीं है रियर वील आर लार्जर इन डामेटर और फ्रॉंट वन्स आर वाइडर ने बचलिल के जो वेट है मैं घit और फैकली की बात करें तो ग्रेंडर मेंन होता है सैंड के लिए क्रेवलर का स्टून है तो इस टाइब के लिए स्वायल के लिए स्टेबल है अदेक भीजर आप देख रहे हैं इस टाइब कर यह पर एप थेकि तक रेक्रण वेक्यों whiskey है si foot roller si foot roller में क्या होता है कि hollow steel term with projected feet mounted at 100 to 200 mm cc ठीक है वेट के ताँ 50 टन होता है स्पीड क्या होता है 25km per hour एक और में 25 km तक जाता है compaction is by kneading action kneading action मतलब जैसे हम आटा को दते हैं वैसे तरह यह compact प्रफक्ट करता है इंग कनवर्टेबल रोलर डफूट प्लेट कान भी रिमूट इसको मतलब कनवर्ट भी कर सकते हैं चेंज भी कर सकते हैं इंटर्म फूट रोलर दा इंडविज्ट शीपूट कैन भी चेंज गया भी कि अत्रच को लिए को फैस्युट इन इंपर्फिच सोईल के लिए होता है यह इस तरीकर होता है थे के सीपूट फिक्वी ठाइब का होता इस तरह के से देख सकते हैं चिफ्वी की यह अब kinda भी देख सकते हैं शी पूट रोलर आगे जाता है निवाटिक टाइप रोल टाइड रोलर तो यह कंसिस्ट आप बेसे प्लेटपार्म माउंटेड बेट्विन टू एक्सल से होते हैं अगर नेक्स पॉइंट के बात करें तो कंपेक्शन इस बाइप का होता है इनिमेटिक उसके पाइल ड्राइविंग जो हम नेक्स वीडियो में देखेंगे कि पाइल ड्राइविंग एक्विपमेंट है तो आप मेरे साथ बने रही है और देखते रही है कि आपको ज्यादा ज्यादा मैं वीडियो प्रोवाइड कर सकूं और ज्यादा तक आपको समझा सकूं तो आप मेरे साथ बने रही है और देखते रही है ऐसे वीडियो इसको तो आप जितना ज्यादा आप देखेंगे उत